Hello friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Gul Stitching. आज की इस वीडियो में हम आपके साथ एक neck design शेयर करेंगे। ये हमने अपनी कुर्ती में पैनल डिज़ाइन किए हैं। इसमें हमने गुम सिलाई के साथ लेस को अटैच किया है और कुर्ती के दामन में हमने बॉर्डर लगाया है और वो भी हमने गुम सिलाई के साथ अटैच किया है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा।
अब हम अपना नेक कटिंग करेंगे। हमें अपने नेक की ब्रॉडनेस रखनी है सेवन इंच यानी सात इंच, उसका हाफ यहाँ पर साढ़े तीन इंच पे मार्क कर लेंगे। और अपना नेक जो डीप रखेंगे वो रखेंगे हम सिक्स इंच यानी छः इंच। तो इस तरह से हम मार्क कर लेंगे और यहाँ पर हम एक बॉक्स बना लेंगे। आप ये नेक बोट शेप में भी बना सकते हैं।
इस तरह से हम राउंड शेप देंगे। अब अपने नेक को हम कटिंग कर लेंगे। अब हमने ये दो पट्टियाँ ली हैं, इनकी चौड़ाई डेढ़ इंच है। डेढ़ डेढ़ इंच चौड़ी दो पट्टियाँ ली हैं हमने ये, और इसके पीछे हमने पेपर पेस्टिंग को पेस्ट कर लिया है। इसकी लंबाई हमने ट्वेंटी नाइन इंच ली है। दोनों पट्टियों की लंबाई ट्वेंटी नाइन इंच है। और एक और पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई डेढ़ इंच है और इसके पीछे हमने पेपर पेस्टिंग को पेस्ट नहीं किया है, इसकी हम पाइपिंग लगाएंगे। और ये एक और, और एक पट्टी ली है, इसकी हम नेक में अपनी चौड़ी पाइपिंग लगाएंगे। अब जिन दोनों पट्टियों पर हमने पेपर पेस्टिंग पेस्ट की थी उनको इस तरह से हमने सिलाई लगाकर आपस में जोड़ लिया है। अब इसको हम इस तरह से खोलेंगे और इसका जो सिलाई मार्जिन है इसको दाएं बाएं शिफ्ट करते हुए हम यहाँ पर आयरन करेंगे। अब यहाँ से हमें हाफ इंच की चौड़ाई पर मार्क करना है। दूसरी साइड में भी हमें हाफ इंच की चौड़ाई पर ऐसे मार्क करना है। अब इसको इस मार्क के ऊपर इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम आयरन कर लेंगे।
इसी तरह से इसको फोल्ड करते हुए हमें दोनों साइड में क्रीज लाइन बनानी है। देखिए हमने दोनों साइड में क्रीज लाइन बना ली है। अब हमें इसकी एक साइड में पाइपिंग लगानी है। उसके लिए हम अपनी पाइपिंग वाली पट्टी लेंगे। इसके नीचे हमने पेपर पेस्टिंग को पेस्ट नहीं किया है, तो इसको ऊपर रखेंगे। हमें इसकी उल्टी वाली साइड से सिलाई लगानी है और ये जो हमारी क्रीज लाइन बनी हुई है इसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। अब ऐसे हमें पाइपिंग बनानी है। देखिए जो हमारी ये सिलाई का मार्जिन है ये हम पाइपिंग के अंदर रखेंगे तो हमारी पाइपिंग अच्छी आएगी। तो इस तरह से मार्जिन को अंदर करते हुए हमें पाइपिंग बनानी है। देखिए एक साइड में हमारी पाइपिंग लग गई। अब दूसरी साइड में हमें लेस को लगाना है। तो हमारी ये जो क्रीज लाइन बनी हुई है इसी के ऊपर हम लेस को रखेंगे। तो ये जो क्रीज लाइन है इसी क्रीज लाइन के ऊपर हमें इस लेस का सेंटर रखना है और इसके बिल्कुल सेंटर में हमें सिलाई लगानी है।
अभी देखिए कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर आयरन लगाएंगे। देखिए हमने आयरन कर लिया है। एक साइड में हमारी लेस लग गई है, दूसरी साइड में हमारी पाइपिंग है। अब इस पट्टी को हमें इस तरह से बीच से फोल्ड करना है ऐसे, और इसके सेंटर में हमें एक मार्क करना है। अब अपनी पट्टी की चौड़ाई देखेंगे। हमारी पट्टी की चौड़ाई तैयार हुई है डेढ़ इंच, तो इसका डबल यानी तीन इंच ऊपर इस तरह से हम मार्क करेंगे। देखिए तीन इंच पे हमने मार्क कर लिया है। अब ये सेंटर वाला जो मार्क है हमें उस मार्क के साथ मिलाना है। देखिए ऐसे हमें कॉर्नर बनाना है। अब यहाँ सेंटर वाले मार्क से इधर तीन इंच पर मार्क करेंगे। इस मार्क को भी यहाँ सेंटर से मिलाना है इस तरह से। इस तरह से सेट करते हुए हमें आयरन करना है इसके ऊपर। ये देखिए क्रीज लाइन बन गई है।
हमें यहाँ पर गुम सिलाई लगानी है, तो दोनों साइड में हमें अंदर की साइड से सिलाई लगा लेनी है। जो हमारी क्रीज लाइन बनी है इसी क्रीज लाइन पे हमें सिलाई लगानी है। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारे ये कॉर्नर बन गए हैं, ये देख सकते हैं।
अब हमें अपनी कुर्ती को लेना है और हमारे ये सेंटर की जो क्रीज लाइन है इस क्रीज लाइन को हम इस तरह से चौक से डार्क कर लेंगे और इसको बिल्कुल सेंटर में हम सेट करेंगे। इस तरह से हम सेट कर लेंगे और लगभग एक इंच हमें पट्टी को ऊपर बढ़ता हुआ रखना है और यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। देखिए ऐसे हम सेंटर मैच करेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। अब इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर हमें सेंटर को मैच करना है।
ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हम इसको कट करके निकाल देंगे। अब हमें पाइपिंग लगानी है। उसके लिए ये हमने दो इंच चौड़ी और एक पट्टी ली है। इसको हम उल्टी साइड से रखेंगे। यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमें सिलाई लगानी है और यहाँ पर जो राउंड शेप है वहाँ पर हमें अपनी पाइपिंग वाले कपड़े को थोड़ा सा खींच कर रखना है। इस तरह से हम पाइपिंग वाले कपड़े को हल्का सा खींच कर रखेंगे तो इससे हमारी राउंड शेप बहुत अच्छी आती है। तो ये जहाँ पर राउंड शेप है दोनों साइड में, यहाँ पर हम इसे हल्का सा खींचते हुए सिलाई लगाएंगे। इस तरह से लगाने पर हमारी पाइपिंग ऊपर को पलट कर नहीं आती है और बहुत अच्छी शेप में लगती है। इस तरह से हम इसको ऊपर को फोल्ड करेंगे कपड़े को और इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाएंगे। अब हम आयरन करेंगे। आयरन से हमें अपनी राउंड शेप को मेंटेन करना है। इस तरह से हम शेप को मेंटेन करते हुए आयरन करेंगे दोनों तरफ और हम इसको उल्टी तरफ से भी आयरन कर लेंगे। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा ये नेक रेडी हुआ है। अब इसके मैचिंग हम ये बटन लेंगे और इस तरह से हम लगा लेंगे इन बटन को।
अगर आपको मेरी एफर्ट्स पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही Bell icon को क्लिक कर दें जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.